रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु और ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने IPL 2024 सीजन से हटने का फैसला लिया है। उन्होंने अनिश्चितकालीन ब्रेक लेने का फैसला किया है। मैक्सवेल ने सोमवार रात सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ आरसीबी के करारी हार के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया से बात करते हुए इस खबर का खुलासा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैक्सवेल ने कहा कि वो इस समय अच्छे मानसिक और शारीरिक स्थिति में नहीं है, इसलिए उन्होंने ब्रेक लेने का फैसला किया है। ऑस्ट्रेलिया ऑलराउंडर ने हालांकि ये नहीं बताया कि वो कब तक इस लीग में नहीं खेलेंगे या फिर वो अगले सीजन में भी वापसी करेंगे या नहीं। मैक्सवेल ने आरसीबी के सात मैचों में छठी हार के बाद कहा, निजी तौर पर मेरे लिए ये काफ़ी आसान फैसला था। मैंने पिछले मैच के बाद डुप्लेसी और कोच के पास गया और कहा कि मुझे लगता है कि यह शायद समय है कि हम किसी और को आजमाएं। मैक्सवेल ने कहा, मैं पहले भी इस स्थिति में रहा हूं, आप चाहें तो खेलना जारी रख सकते हैं और खुद को और अंधेरे में ढकेल सकते हैं। अगर मुझे टूर्नामेंट के दौरान खेलने की ज़रूरत होती है तो मैं खुद उम्मीद करता हूं कि मैं एक ठोस मानसिक और शारीरिक स्थिति के साथ वापसी करूंगा और प्रभाव डालने की कोशिश करूंगा।